नमस्कार, The India Top देख रहे हैं आप। राजद को जमीन आवंटन के मामले में जगदानंद सिंह ने एक पत्र लिखा था। उस पत्र के माध्यम से उन्होंने बताया था कि राजद सबसे बड़ी पार्टी है और सबसे कम जमीन का आवंटन राजद को हुआ। उनका कहना था कि नीतीश कुमार की पार्टी यानी जेडीयू को सबसे ज़्यादा जमीन का आवंटन है, जबकि सबसे छोटी पार्टी है बिहार की सरकार में। सीधे तौर पे उन्होंने उसका एक रकबा भी पेश किया था और बताया था कि छियासठ हज़ार स्क्वायर फीट जो ज़मीन है वो जदयू कार्यालय के लिए है, वहीं बावन हज़ार स्क्वायर फीट के आसपास की ज़मीन बीजेपी कार्यालय के लिए है और राजद कार्यालय के लिए उन्नीस हज़ार स्क्वायर फीट ज़मीन है। सीधे तौर पे जगदानंद सिंह ने इन सभी मामलों का जिक्र करते हुए कहा था कि राजद कार्यालय को इतनी कम ज़मीनें मिली हैं जिसकी वजह से राजद में कोई भी कार्यक्रम होता है तो परेशानियों का सामना करना पड़ता है। साथ ही साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस के साथ राजद में कई अन्य विभाग हैं जिनको बैठने के लिए जगह नहीं है। इसके बाद अब बीजेपी और जेडीयू की तरफ से पलटवार आ चुका है। जमीन आवंटन का मामला अब धीरे-धीरे बिहार में राजनीतिक रूप ले रहा है। बिहार सरकार में पूर्व मंत्री रहे नीरज कुमार, उन्होंने राजद को आड़े हाथों लिया है और तेजस्वी यादव को बताया है कि आप जब बिहार में पथ निर्माण मंत्री थे और आपके पास मंत्रालय भी था, साथ ही साथ बिहार सरकार में भवन निर्माण मंत्रालय भी आपके पास था। नीतीश कुमार के रहमोकरम पर आप मंत्री बने थे, उप मुख्यमंत्री बने थे, आपके पार्टी के कई नेता मंत्री बने थे। 20 महीने के आसपास आप सरकार में थे, तो अपने पार्टी के लिए तब आपने क्यों नहीं सोचा है। राजद की तरफ से तमाम आरोप लगाए जा रहे हैं कि पुराने विधायक बंगले को तोड़कर राजद अपने कार्यालय का निर्माण करवा चुकी है। आपको बता दें, राजद कार्यालय में कर्पूरी सभागार का निर्माण कराया गया है, जिसको लेकर काफी चर्चा हुई थी। अब नीरज कुमार ने एक पत्र लिखा है, उस पत्र के जरिए इन सभी बातों को कहा है और राजद के नेता तेजस्वी यादव और राजद के नेता तेज प्रताप, लालू प्रसाद यादव सभी लोगों के पटना में कितने जमीन है उन सभी जमीनों का ब्यौरा पेश किया है। उन्होंने इस पत्र के माध्यम से बताया है कि पटना सदर में 22 कट्ठा के आसपास जमीन है इनकी। दानापुर, फुलवारी शरीफ, शेखपुरा, चितकोहरा, सगुना, जलालपुर और फुलवारी शरीफ सहित कई अन्य जगहों पर मिलाकर काफ़ी जमीन है और इन जमीन पर ये अपना पार्टी का कार्यालय बना सकते हैं। आपको बता दें, नीरज कुमार लगातार लालू प्रसाद यादव और राजद पर हमलावर रहते हैं। इस बार भी जब जमीन आवंटन का मामला चला है तो खासकर बीजेपी ने इन सभी बातों से किनारा कर लिया है। कहीं ना कहीं अब ये लड़ाई सीधा-सीधा राजद और जदयू के बीच हो गई है, क्योंकि बिहार में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जदयू की तरफ से हैं और नीतीश कुमार की पार्टी जदयू के कार्यालय को सबसे ज़्यादा स्थान मिला है, जिसको लेकर राजद सीधा-सीधा जदयू पर हमलावर है। और उनका कहना है कि राजद कार्यालय के बगल में जो चौदह हजार स्क्वायर फीट के आसपास की ज़मीन है, उस ज़मीन को राजद कार्यालय के लिए दे दिया जाए ताकि राजद कार्यालय को निर्माण किया जा सके, फिर से राजद कार्यालय को बनाया जा सके, ताकि आने वाले समय में कोई भी कार्यक्रम करने में परेशानी न हो। अब नीरज कुमार ने जब इस पर बयान दिया है तो राजद की तरफ से भी इस पर बयान आना लाजमी और साथ ही साथ अब जमीन आवंटन के मामले को लेकर बिहार में राजनीतिक गरमाई हुई है। आने वाले दिनों में देखना यह होगा कि क्या कुछ बिहार की राजनीति से निकलकर सामने आती है, क्योंकि बिहार में जब भी कोई नए मुद्दे आते हैं तो उस पर राजनीति खूब तेज होती है। अब राजद की तरफ से क्या कुछ बयान आता है ये देखने वाली बात होगी। आप बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।